You so much.
आग लगा दे।
आज के इस वीडियो के अंदर दोस्तों टीवी एक्टर fahmaan khan के बारे में हम बात करने वाले हैं। fahmaan khan को स्टार प्लस के शो इमली ने उनको एक टीवी स्टार बना दिया। आपको जानकर हैरानी होगी कि एमटीवी रोडीज का एक ऑडिशन देने के लिए जब fahmaan khan गए थे तो उनको बेइज्जत करके वहां से बाहर निकाल दिया गया था। फिर वो अपने गृह स्थान पर वापस आ गए थे मुंबई को छोड़कर और एक सेल्समैन का काम करने लगे थे। आज के इस वीडियो के अंदर उनकी लाइफ स्टोरी के बारे में सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं और उनके करियर के बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी। और sumbul और fahmaan khan की दोस्ती Bigg boss 16 के अंदर काफ़ी झलक रही है। लोग इन्हें रिलेशनशिप का नाम दे दिया है, क्या ये सच है, इसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको ऐसे ही पॉपुलर लोगों की अपडेट इस चैनल पर आपको मिलती रहती है और उनके जीवन से संबंधित ऐसी जानकारी मिलती है जिससे आपको जरूर प्रेरणा मिलती है। तो सब्सक्राइब करना तो बनता ही है। टीवी की दुनिया बहुत बड़ी है और यहाँ एक से बढ़कर एक कलाकार जिनकी अच्छी खासी पहचान बन चुकी है, उनमें से एक fahmaan khan, जिन्होंने इमली जैसा सुपरहिट टीवी सीरियल किया है। इनकी और एक्ट्रेस sumbul touqeer khan की खास दोस्ती है और फहमान टीवी के सफल एक्टर्स में से एक है। चलिए आपको उनसे जुड़ी अच्छी बातें बताते हैं। 4 सितंबर 1990 को बेंगलोर में fahmaan khan का जन्म एक मुस्लिम परिवार में हुआ। इनके पिता शहबाज रहमत और मां फैजान शहबाज है। इन्होंने बेंगलोर से ही अपनी पढ़ाई पूरी की। फहमान ने अपने करियर की शुरुआत मॉडल के तौर पर की थी। इन्होंने अलग-अलग ब्रांड के लिए मॉडलिंग की और उन्हें कुछ विज्ञापनों में काम मिला। स्ट्रगल के लगभग 9 सालों के बाद इन्हें एक शो मिला। साल 2017 में आए कुंडली भाग्य से इनके, इन्हें लोकप्रियता मिली और उसके बाद कई टीवी सीरियल में काम किया। इन्होंने इमली शो किया है जो कलर्स का सुपरहिट शो रहा और यहीं पर इनकी मुलाकात sumbul touqeer khan से हुई। sumbul के साथ फहमान की अच्छी बॉन्डिंग है और अफवाह यह भी है कि वह रिलेशनशिप में हैं। फहमान ने साल 2022 में एक वीडियो सॉन्ग डायरेक्ट किया जिसका नाम इश्क हो गया है। इसमें उन्होंने एक्टिंग भी की और sumbul के साथ उन्होंने ये म्यूजिक एल्बम किया जो काफ़ी पॉपुलर रहा। वह 2019 में सोनी टीवी की हिट धारावाहिक इन मेरे डैड की दुल्हन में रणदीप के रूप में दिखाई दिए, जिसमें श्वेता तिवारी, वरुण बडोला और अंजलि तिवारी जैसे अन्य कलाकार थे। एक रिपोर्टर से बात करते हुए उन्होंने धारावाहिक में अपने चरित्र के बारे में साझा किया। उन्होंने कहा, मैं इस भूमिका को लेकर बहुत उत्साहित हूं क्योंकि ऐसा कुछ मैंने पहले कभी नहीं किया। मेरे सभी किरदार अतीत में गंभीर रहे हैं, लेकिन रणदीप बहुत ही जीवंत व्यक्ति है। निया के विपरीत वह एक बहुत ही संस्कारी लड़का है, एक तरह का लड़का है, वह निया से बहुत अलग है और यही उसके जीवन के तरीके की प्रशंसा करता है। वह प्रकृति में एक उद्यमी व्यक्ति के साथ एक लापरवाह लड़का है और वह अपने पिता को छोटे पैमाने के व्यवसायों को पुनर्जीवित करने में सहायता करता है। निया की दुनिया उसके पिता के इर्द गिर्द घूमती है।
लेकिन रणदीप एक हाथ की दूरी पर रहना पसंद करते हैं। 2019 में वह संगीत वीडियो इन्ना तेरे बिना में दिखाई दिए। fahmaan khan ने इश्क में मर जावां, मेरे डैड की दुल्हन, अपना टाइम भी आएगा और इमली जैसे टीवी शोज किए हैं। इनका एक नया शो धर्मपत्नी जल्द ही कलर्स टीवी पर आने वाला है। fahmaan khan की Bigg boss 16 में वाइल्ड एंट्री आपने देख ली होगी। अभी fahmaan khan और sumbul touqeer khan अपना काफ़ी अच्छा नाम और फैन फॉलोइंग गेन कर रहे हैं Bigg boss 16 में एज ए contestant बनकर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर आपने fahmaan khan के बारे में जाना। तो अब हम एम टी वी रोडीज़ के ऑडिशन के बारे में बात करते हैं। तो जब वो बेंगलुरु से मुंबई गए और उनको ऐसा लगा कि वो बहुत ही जल्द एक पॉपुलर एक्टर बन जाएंगे, तब तक उनकी उम्र सिर्फ 17 से 18 साल ही थी, यानी कि लगभग 20 के करीब थी। तो वहाँ पर वो मुंबई में ऑडिशन देने के लिए गए तो उनको बेइज्जत करके वहाँ से बाहर निकाल दिया गया। फिर वो अपने बेंगलुरु में वापस आ गए और सेल्समैन का काम करने लगे, यानी कि एक कपड़े की छोटी सी दुकान उन्होंने खोल ली। तो कपड़े की दुकान उन्होंने खोली, काफ़ी अच्छा खासा पैसा उन्होंने गेन किया। उसके काफ़ी दिन बाद वापस वो मुंबई गए और वो ये ठान कर गए थे कि अब की बार तो ज़रूर हम मैं एक सफल एक्टर बन ही जाऊंगा। ना सिर्फ वो एक्टर ही रहे हैं, वो क्रिकेट के भी काफ़ी अच्छे प्लेयर रहे हैं और स्टेट लेवल तक उन्होंने क्रिकेट भी खेला है। लेकिन क्रिकेट के अंदर रुचि हटाकर वो एक्टिंग की दुनिया के अंदर आए और उन्होंने लोगों को दिखा दिया कि वो एक सफल एक्टर बन सकते हैं और उनके अंदर एक्टिंग का जज्बा है, टैलेंट है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर आपने fahmaan khan के बारे में जाना। आपको ये वीडियो कैसा लगा comment सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव के साथ शेयर करें और जो भी fahmaan khan और sumbul touqeer khan का फैन है उसके साथ इस वीडियो को शेयर करना तो बनता है। मैं मिलता हूँ आपसे इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।